Hey guys welcome back to my vlog और आई होप आप सभी लोग अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। और आज है दिन sunday का। सो गाइस कुछ टाइम पहले मैंने एक यूट्यूब शॉर्ट डाला था जिसमें हम लोगों ने नींबू सान के खाया था। तो आप लोगों के में से कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि इसकी फुल रेसिपी तो बताइए। तो आज मैं आपको उसका पूरी तरीके से किस तरीके से बनाते हैं वो सब कुछ बताऊं दिखाऊंगी। फिलहाल आज हम जा रहे हैं भैया लोगों के वहाँ, मीन्स यहीं पास में ही रहते हैं वो, तो हम वहाँ जा रहे हैं और वहाँ हमारा प्लान है फिर से नींबू सानने का। तो आज मैं आपको अच्छे से बताऊंगी, दिखाऊंगी कि किस तरीके से ये नींबू को साना जाता है। और बाकी चलिए चलते हैं। फिलहाल बच्चे रेडी हो चुके हैं जाने के लिए। मैं आपको बच्चों से मिला देती हूँ पहले। रेडी होने के साथ साथ ये सो भी गए हैं। नक्शु है, सोया है और नंदिनी भी सोई है। तो अच्छी बात यह है कि जिस टाइम पे ये लोग सोए हैं उस टाइम पे हम वहाँ पहुँच जाएंगे और उसके बाद फिर देखते हैं। तो गाइस फिलहाल निकल गए हैं भैया के घर के लिए।
तो अभी तक यहाँ नानू का होमवर्क चल रहा था, हिंदी का होमवर्क चल रहा है। तो चलिए अब फ़िलहाल बनाते हैं नींबू, जिसके लिए हम आए हैं। तो हाँ, भाभी यहाँ नींबू छिलती हुई जा रही हैं और यहाँ पे मैं मूली को कट कर लेती हूँ। छोटे छोटे पीसेस में मूली कट कर लेंगे और साथ में नींबू को भी हम आ, के पीसेस भी हम निकाल लेंगे। देखिए किस तरीके से मैं इस तरीके से ये छोटे छोटे पीसेस को बाहर निकालूंगी और जो बाद में ये बड़ा सा रह जाएगा इसे साइड कर लेंगे। तो कुल मिला के केवल नींबू के अंदर का जो पल्प होता है उसे ही यूज़ करना है। नींबू और मूली के अलावा हम इसमें malta भी डालेंगे। तो साथ साथ में यहाँ भांग का नमक भी पीस लेते हैं। तो ये भांग भुन चुकी है और इसमें नमक मिर्ची वगैरह मिला के इसे पीस लेंगे। और यहाँ पे आप देखिए ये गुड़ को मैं कद्दूकस कर रही हूँ क्योंकि गुड़ काफ़ी ज़्यादा टाइट थी तो इसलिए उसे कद्दूकस करना ज़रूरी था। तो इसे कद्दूकस करके हम इसे यूज़ करेंगे। आप चाहें तो चीनी भी यूज़ कर सकते हैं गुड़ की जगह पे, पर गुड़ थोड़ा सा हेल्दी भी होता है और टेस्ट भी इसका बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। सारी चीज़ें रेडी हो चुकी हैं, अब बस इन सबको मिक्स करना है। तो ये देखिए भाभी ने इसमें डाला भांग का नमक जो पीसा था। भांग के नमक में आप लहसुन के पत्ते भी ऐड कर सकते हैं, हरी मिर्ची ऐड कर सकते हैं, नमक और मिर्ची तो रहती ही है। साथ में आपको जिन चीज़ों का टेस्ट अच्छा लगता है आप उनको इसमें ऐड कर सकते हैं चटपटा बनाने के लिए। साथ में गुड़, तो खट्टा और मीठा दोनों ही टेस्ट आना चाहिए। साथ में इसमें दही भी ऐड करना है। दही अगर ना हो तो आप मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा मलाई यूज़ नहीं करनी है, थोड़ी सी करनी है। और इसे अब बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा you know पल्पी रसदार नींबू बन चुका है। तो अब आप भी इस तरीके का नींबू बना के एंजॉय कर सकते हैं। फ़िलहाल हम तो इसे एंजॉय करने वाले हैं। तो ये डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है भाभी ने और अब हमारी बारी है इसे खाने की।
सो, फ़िलहाल nimbu खा लिया है और काफ़ी ज़्यादा टेस्टी था। और अभी फ़िलहाल बच्चे भी जग गए हैं और बस अब उन्हें चाहिए खेलने के लिए। तो बस दोनों के दोनों लगे हुए हैं। यहाँ पे उन्हें दो और बच्चे मिल गए हैं तो अभी वो बहुत ज़्यादा खुश हैं। देखिए किस तरीके से नानो उसके साथ खेल रही है। गाइस आज मुझे वॉइस ओवर ही करना पड़ रहा है क्योंकि इतना ज़्यादा शोर कर रहे थे बच्चे भी और भी बाकी सभी लोग, हम सभी लोग बहुत ज़्यादा हल्ला कर रहे थे तो इसलिए मुझे वॉइस ओवर करना पड़ा। हम कुछ बार बार नानू के बाल नंदिनी के बालों में चिपका रहे थे <laughs> ताकि नंदिनी जो हमारी टकली है देखें तो सही बालों के साथ कैसी लगती है। चलिए फ़िलहाल देखते हैं कब तक इसके बाल आते हैं और कैसी लगेगी बालों के साथ। और फ़िलहाल नानू उसके साथ पूरे ही मज़े ले रही थी, <laughs> बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रही थी वो भी और नंदिनी भी दोनों के दोनों। और यहाँ पे रियू लेके आया है अपने भाई के लिए डिफरेंट डिफरेंट कार्स। अभी वो लेने गया है ऑटो भी उसके लिए। तो भाई भाई के साथ खेल रहा है और बहन बहन के साथ। देखिए नंदी, नंदिनी कितने प्यार से उसे देख रही है नानू को और एंजॉय कर रही है। और यहाँ रियू लेके आ गया है अपना ऑटो नक्श के लिए। अभी नक्श ऑटो से खेलने वाला तो नहीं हुआ है, बट हाँ वो चीज़ों को, ऑब्जेक्ट्स को देखता है। तो फ़िलहाल ये लोग अब भाई भाई के साथ खेलेगा। फ़िलहाल नक्श और नंदिनी सो गए हैं और अभी हमारा टाइम है, अब हम रील्स बनाने लगे। हमें छोटे छोटे से दो गॉगल्स मिल गए थे ये बच्चों के ही, और तो हम उसके साथ रील्स बना रहे थे जो कि हमसे नहीं बन पा रही थी, पर एंजॉय बहुत आया किया हमने, बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा था। <laughs> देखिए कैसे कार्टून पंती कर रहे हैं। तो चलिए हम लोग ये कंटिन्यू करते हैं ये कार्टून पंती, और आपसे मिलते हैं फिर एक नए vlog के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, और आप भी इंजॉय कीजिएगा नींबू।